IP BEd CUET के पेपर की तरह नहीं है कि बताया कुछ और जा रहा है, सिलेबस में दे कुछ और रहा है और लास्ट मोमेंट पर जितना भी टिप्स है पेपर में बैठ रहे हो तो काम नहीं आ रहा है। IP BEd का पेपर स्ट्रक्चर, प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी, जो मॉड्यूल वगैरह बहुत ही सॉर्टेड है और आईपी यूनिवर्सिटी इसको बहुत ही पहले से क्लियर करके रखा है कि कितना, किस सेक्शन से क्या क्या हम पेपर में पूछने वाले हैं और वो जितना कुछ यहाँ बताया जा रहा है हाई प्रोबेबिलिटी रहती है कि कट टू कट एग्जैक्टली आपको वैसा ही फॉलो होता हुआ देखने के लिए मिलेगा। ये जैसा कि CUET का अगर कैंडिडेट से पेपर दिया होगा तो आप लोगों को आइडिया होगा कि मतलब सिलेबस में कुछ और मेंशन है, पेपर में कुछ और आ रहा है, एग्जाम में एकदम रोलर कोस्टर राइड है। यहाँ पर नहीं है, यहाँ थोड़ा चीजें इजी हैं, सॉर्टेड हैं, पेपर स्ट्रक्चर से लेकर टाइम वगैरह जो दिया गया है सब कुछ बहुत सॉर्टेड है। तो IP BEd में कोई भी कैंडिडेट लास्ट मोमेंट पर, मैं कह रहा हूं 24 घंटा पहले भी थोड़ा भी ढंग से आपने मेहनत कर लिया ना तो भी आपको 10 नंबर 15 नंबर का एडिशनल एडवांटेज आपको बूस्ट होता हुआ देखने के लिए मिलेगा। फिलहाल आईपी यूनिवर्सिटी की तरफ से जो मेजर अपडेट्स हैं, आपको पता होना चाहिए कि आईपी से रिलेटेड कोई भी चीज आपको जानना है तो इनकी ऑफिशियल website ipu.ac.in पर आपको आकर देखना होता है। एडमिशन 2024-2025 पर क्लिक कर दोगे तो आपके आगे ये पोर्टल खुल जाएगा। तो किसी भी कैंडिडेट को Admit Card वगैरह से डाउनलोड करना है या उससे रिलेटेड कुछ देखना है तो यहाँ पर क्लिक कर सकता है। इस पर लेकर सेपरेट वीडियो आ जाएगा Delhi Bytes पर। Admit Card एक दो दिन पहले रिलीज हो गए हैं, उसके बाद भी कुछ कैंडिडेट्स को कुछ डाउट वगैरह है तो यहाँ पर नोटिस सर्कुलर वगैरह पर आप क्लिक करोगे तो जो भी इनके साइड से नोटिस वगैरह आ रखा है वो सारा कुछ आप देख सकते हो। ठीक है, फिलहाल कुछ जो हम मेजर मुद्दे हैं आईपी से रिलेटेड उस पर आ जाएं। देखिए, सबसे बेसिक चीज जो आपको समझने की जरूरत है, सबसे बेसिक चीज जो आपको समझने की जरूरत है कि पेपर इसका ऑफलाइन मोड में होगा और ओएमआर शीट मिलेगा। ठीक है, ओएमआर शीट क्या है? कोई ऐसा है कि अगर ओएमआर शीट पर पेपर नहीं दिया है तो तुमको एक क्वेश्चन पेपर का बुकलेट मिलेगा, साथ में तुमको एक शीट मिलेगी। ठीक है, मोस्ट प्रोबेबली वो शीट आपको रेड कलर में देखने के लिए मिलेगा और आप उस पर ले जाओगे, पेन पेंसिल जो भी है आप लेके जाओगे, ध्यान दीजिएगा पेन भी लेके जाओगे, पेंसिल भी लेके जाओगे, आप रखे रहोगे अपने पास, आपको उसी से उस पर बबल करना होता है। जैसे मान लो कि क्वेश्चन नंबर वन दिया है, उसके आगे चार गोले बने रहेंगे। ठीक है, तो मतलब ये और यहाँ लिखा रहेगा A B C D. Question number two रहेगा, उसके आगे चार गोले बने रहेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री रहेगा, उसके आगे चार गोले बने रहेंगे ऐसे। तो लेट से इसमें ऑप्शन नंबर बी सही है तो इसको तुम डार्क कर दोगे। ठीक है, लेट से इसमें ऑप्शन नंबर सी सही है तो तुम इसको डार्क कर दोगे। ठीक है, लेट से इसमें ऑप्शन नंबर डी सही है तो इसको डार्क कर दोगे। ठीक है, उसी तरह क्वेश्चन नंबर फोर है, ठीक है, तो जैसा जो रहेगा तो उस तरह से आप डार्क करते जाओगे। ठीक है, जो भी जो सा भी ऑप्शन आपको लगेगी सही है, आपको डार्क करना है तो आप उस तरह से बेसिकली इसको डार्क वगैरह कर सकते हो। तो इस तरह से बेसिकली ओएमआर शीट आपको देखने के लिए मिलेगा। तो जो भी कैंडिडेट्स अपना रोल नंबर वगैरह फिल कर रहे हैं वो सब कुछ बहुत ध्यान से फिल करिएगा पेपर में आप सभी लोग। और कोई ऐसा कैंडिडेट हो जिसको रोल नंबर वगैरह फिल करते समय कुछ कंफ्यूजन हो रहा है, कहां पर साइन करें, क्या कहां पर पेपर कोड भरें, कुछ भरें, बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, वहीं रुक जाना। जो तुम्हारा एग्जामिनर है ना, लिटरली उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तुम्हारा हाथ पकड़ के भरवाएगा या तो अपने हाथ से भरेगा, तो गलत मत भरना, सिंपल सी बात है ये। और ध्यान दीजिएगा कि B.Ed का पेपर ना आईपी में बाइलिंगुअल होता है, ठीक है, बाइलिंगुअल होता है, ठीक है। बाइलिंगुअल से मेरा मतलब है कि इंग्लिश और हिंदी, ठीक है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहेगा। बाकी का कोई भी आप सब्जेक्ट का आईपी में और एग्जाम दे रहे हो तो आप देखोगे कि इंग्लिश को ही एज अ लैंग्वेज ये फॉलो करते हैं। दो B.Ed के पेपर में बाइलिंगुअल का बहुत ज्यादा कोई मतलब है नहीं कि इंग्लिश हिंदी दोनों में रहेगा, क्योंकि जैसा आईपी का पेपर स्ट्रक्चर है, कोई बच्चा इंग्लिश मीडियम का नहीं है तो भी वो उसको इजीली मैनेज कर लेगा। वैसे IP University में B.Ed और B.Ed स्पेशल दोनों में बाइलिंगुअल फॉलो होता है, इंग्लिश हिंदी दोनों रहता है, तो पेपर बाइलिंगुअल होगा। पेपर 150 मिनट का है, ढाई घंटे का पेपर है। और ध्यान दीजिएगा, जब पेपर देने जाओगे तो Admit Card के साथ दो फोटो भी लेके जाना है, भूलना नहीं। तो Admit Card का जेरोक्स रख लीजिएगा अपने पास, Admit Card तो आप रखेंगे, एक्स्ट्रा भी अपने पास रखे रहना, कोई दिक्कत नहीं, एक्स्ट्रा प्रिंट करा लेने में दो फोटो रखे रहना अपने पास, अपना ओरिजिनल आईडी प्रूफ रखना। कोई ऐसा बच्चा है Admit Card download करा जिसका फोटो और सिग्नेचर वहां पर नहीं डाउनलोड हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, तुम वहां पर अपना फोटो ले जाओ, सिग्नेचर वो तुमसे वहीं पर करा लेंगे। तो नॉट टू वरी, ध्यान दीजिएगा, पेपर ऑफलाइन मोड में होगा, ओएमआर शीट पर होगा, पेपर ढाई घंटे का है, दो फोटो लेके जाइएगा, बहुत जरूरी है। कुछ मेजर बातें जो ध्यान रखो, पेपर बाइलिंगुअल होगा, चाहे आप B.Ed का पेपर दे रहे हो या B.Ed स्पेशल का पेपर दे रहे हो, दोनों पर यह बात लागू हो रही है जो मैंने आप लोगों को समझाया। थोड़ा सा प्रिपरेशन पर भी ध्यान दे रख सकते हैं, तो मैंने प्रायोरिटी वाइज लिख दिया है कि जैसे मान लो इस वीडियो को आप एग्जाम के एक रात पहले देख रहे हो तो भी ना तुम्हारा सबसे ज्यादा फोकस टीचिंग एप्टीट्यूड पर ही होना चाहिए। देखो जज्बाती मत हो कि हम मैथ के हैं, हम रीजनिंग के हैं, हम फलाना के हैं, हम ढेकाना के हैं, इस बात पर लेकर आप जज्बाती मत हो। जज्बाती इसलिए नहीं होना है क्योंकि क्वेश्चन चाहे तुम यहां से करो, ठीक है, एक सेकंड, जस्ट अ सेकंड, यहां होगा इंग्लिश, ठीक है, हाँ, तो क्वेश्चन चाहे तुम यहां से करो, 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 सभी जगह क्वेश्चन सही करने पर आपको चार नंबर सही मिलेगा, मतलब चार नंबर, एक क्वेश्चन सही करने पर चार नंबर मिलेगा और गलत करने पर जो है एक नंबर कट जाएगा, वन फोर्थ नेगेटिव हो जाएगा। तो सभी जगह यही फॉलो हो रहा है। तो टीचिंग एप्टीट्यूड एक ऐसा सेक्शन होता है ना, सबके लिए न्यू है, सब पहली बार पढ़ रहे होते हैं। तो लेट्स से कि लास्ट मोमेंट पे टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ रहे हो तो क्या कर सकते हो कि Delhi Bytes के यूट्यूब पर गए और नुपुर मैम ने इस पे एक पूरा प्लेलिस्ट बना रखा है, क्या कहते हैं, टीचिंग एप्टीट्यूड का, शिक्षण अभिरुचि का। ध्यान देना उस प्लेलिस्ट को ना तुम चार से पांच बार देख जाओ। अब बहुत लोग पूछते हैं सर दो प्लेलिस्ट बना हुआ है तो कौन सा देखें? अरे मेरे भाई दोनों देख लोगे तो कुछ चला जाएगा क्या? दोनों देख लो ना, दोनों बनाया गया है तो दोनों देख लीजिए। टीचिंग एप्टीट्यूड का एक प्लेलिस्ट यहां देखने के लिए मिल जाएगा आपको और एक टीचिंग एप्टीट्यूड का प्लेलिस्ट और भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। Just show you the playlist. Teaching aptitude का एक प्लेलिस्ट आप लोगों को और भी देखने के लिए मिल जाएगा नीचे भी। uh, हाँ ये टीचिंग एप्टीट्यूड का जो प्लेलिस्ट है। तो इन सभी वीडियोस को ना, इन सभी वीडियोस को आप जो है चार से पाँच बार देख डालो। चार से पाँच बार, ठीक है? सभी वीडियोस को आप चार से पाँच बार देख डालो। उतना से आप ये महसूस करोगे कि पेपर में आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट महसूस करोगे। सभी वीडियोस को चार से पाँच बार देख डालो। एंड बिलीव मी इस वीडियो मैसेज के बाद आप खुद आओगे पेपर देने के बाद और कहोगे, सर अच्छा खासा क्वेश्चन हमको इस टीचिंग एप्टीट्यूड से देखने के लिए मिला था। तो कोई भी ऐसा कैंडिडेट है जो अभी तक ठीक से प्रिपेयर नहीं है तो भाई अब से तुम टीचिंग एप्टीट्यूड का जितना मैंने वीडियो वगैरह बताया, पूरा का पूरा प्लेलिस्ट जाके देख लो। श्योर शॉट टीचिंग एप्टीट्यूड में अपना परफॉर्मेंस आप इंप्रूव होता हुआ देखने के लिए मिलोगे, देखो पाओगे। दूसरा क्या आपको देखने के लिए मिलेगा? रीजनिंग देखने के लिए मिलेगा, ठीक है? तो मेंटल एबिलिटी एंड रीजनिंग के साथ क्या करना है, ठीक है? तो देखो, ऊपर मैंने रीजनिंग लिखा है, यहाँ से मेंटल एबिलिटी मिटा दे रहा हूँ। क्यों? क्यों मिटा दे रहा हूँ? देखो यार, है क्या ना? आईपी के पेपर में मैथ के सेक्शन से क्वेश्चन कम आता है। दो, तीन, चार, पाँच क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। मेजॉरिटी ऑफ़ द क्वेश्चन आपको रीजनिंग से ही देखने के लिए मिलते हैं। तो कोई ऐसा कैंडिडेट है जो मैथ्स वैथ्स का बैकग्राउंड का नहीं है, बहुत से बच्चे होते हैं, सर हमने तो क्लास फोर के बाद कोई मैथ पढ़ा ही नहीं, बहुत ऐसे भी आ जाते हैं। तो नहीं पढ़े हो तो ये ध्यान देना कि रीजनिंग सब लोग पहली बार ही पढ़ते हैं, ठीक है? रीजनिंग ऐसा होता है कि सब लोग पहली बार ही पढ़ते हैं। तो लेट से कि तुम आईपी का ना क्या करो, चार से पाँच जो है प्रीवियस ईयर पेपर देख लो। तुम्हारे पास प्रीवियस ईयर पेपर नहीं है, Delhi Bytes की वेबसाइट पर फ्री ऑफ़ कॉस्ट भी आप जाके सॉल्व कर सकते हो ऑनलाइन मोड में, ठीक है? मैं पीडीएफ जो है Teacher Education Resource वाले Telegram ग्रुप में डलवा दूँगा, तुम पीडीएफ देख लो, तुम प्रीवियस ईयर का पेपर देख लो, और अगर तुम अफोर्ड कर सकते हो तो पाँच सात मॉक लगा लो, ठीक है? उतना से तुमको ये समझ में आ जाएगा कि मेंटल एबिलिटी एंड रीजनिंग में कौन सा क्वेश्चन है जो नहीं कर पा रहे हो। ध्यान दीजिएगा, कौन सा क्वेश्चन है जो नहीं कर पा रहे हो। तो लेट से लेट से कि ऐसे पाँच टॉपिक तुमको मिल गए कि जिससे past three to four year में लगातार तुमको देखने के लिए मिल रहा है कि क्वेश्चन आया है, ठीक है? और तुम ये नोटिस कर रहे हो कि पाँच टॉपिक ऐसे हैं जिसको तुम एकदम नहीं सॉल्व कर पा रहे हो। तो भाई जो रीजनिंग एक ऐसा चीज़ है ना, रीजनिंग एक ऐसा चीज़ है ना कि हर बच्चा पहली बार पढ़ रहा होता है। तो इन पाँच टॉपिक में से गिनती का दो या तीन टॉपिक ऐसा ज़रूर होगा जिसको आप श्योर शॉट प्रैक्टिस करोगे तो आपको काम बन जाएगा। तो आपको करना क्या है, बस उन दो तीन टॉपिक्स को फिगर आउट करना है और उससे रिलेटेड 10 से 12 क्वेश्चन सिर्फ़ लगा लीजिए। गूगल पर भी सर्च कर जाओगे उसमें क्विज मिल जाएगा। अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो मॉक टेस्ट ले लो, क्विज ले लो, उसको सॉल्व कर लो उस पर्टिकुलर टॉपिक से। श्योर शॉट आप महसूस करोगे कि उस टॉपिक से क्वेश्चन आपको फिर पेपर में देखने के लिए मिल रहा है और उन पाँच टॉपिक में से दो तीन भी आप डिकोड कर ले रहे हो, मैथ रीजनिंग बैकग्राउंड का नहीं हो तो भी आप महसूस करोगे कि आप उसको कर पा रहे हो। देखो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैथ में तुम जाओ बड़ा बड़ा एवरेज और परसेंटेज का क्वेश्चन तुमको सॉल्व करना है या फिर मेंसुरेशन का क्वेश्चन दे दिया कि स्लैंट हाइट ऑफ कोन ये है और जो है बेस ये दे रखा है या फिर टोटल सरफेस एरिया ये, इस तरह का बड़ा बड़ा मैं नहीं कह रहा हूँ कि तुम मैथ साइड के नहीं हो तो जाके सॉल्व कर लोगे, लेकिन हाँ ये जो रीजनिंग वाला बोला मैंने ये टोटली मैनेजेबल है। और जो इंग्लिश का सेक्शन है भाई देखो ऐसा है, कल ही मेरे से किसी ने पूछा सर इंग्लिश कैसे पढ़ा, यार आग लगने पर कुआँ नहीं खोदा जाता, भाषा एक दिन में कोई सीखने वाली चीज नहीं है। लेकिन फिर भी मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि इंग्लिश में जो ग्रामर वाला पोर्शन, पोर्शन, पोर्शन होता है उसमें तुक्का मारने से बचना चाहिए, क्योंकि उसमें हाई प्रोबेबिलिटी रहती है कि चीजें मिस्टेक हो जाएँ। और एक जो भगवान भरोसे चलता है वो है जनरल अवेयरनेस, ठीक है, ठीक है, जनरल अवेयरनेस कोई गारंटी नहीं है। अगर करंट अफेयर पढ़े हो तो क्या इसमें से आएगा, कोई गारंटी नहीं है। क्या नहीं पढ़े हो तो कोई जरूरी है कि करंट अफेयर में ऐसे आए, कोई गारंटी नहीं है। क्या हिस्ट्री का कोई क्वेश्चन आएगा? नहीं, लास्ट ईयर तो एक भी क्वेश्चन नहीं आया था। उसके पहले क्या आया था? यस, एक दो क्वेश्चन आया था। कभी क्या जियोग्राफी का क्वेश्चन आया है? हाँ आया था। कभी नहीं आता है। तो करंट अफेयर, हिस्ट्री, जियोग्राफी कुछ नहीं कह सकते। हो सकता है कि पूरा पूरा करंट अफेयर पढ़ के जाओ, टोटल वेस्ट हो जाए। तो जनरल अवेयरनेस एकदम भगवान भरोसे है, जो पेपर में देखने के लिए मिलेगा वही सब पहली बार ही होगा। कुछ भी पूछ सकता है। लेट से एक साइंस का ही क्वेश्चन पूछ दे कि longest bone in the body, या फिर smallest bone in the body या largest gland in the body, कुछ भी डाल देगा। Plants manufacture their food from by that process is called, अब फोटोसिंथेसिस ऑप्शन में दे दिया, तुमको पता है कि नहीं है, ठीक है, स्टोमेटा के बारे में लिख दिया, तुमको पता है कि नहीं पता है, तो कुछ भी डाल सकता है जनरल अवेयरनेस में। तो ये चीजें ना ऐसा नहीं है कि आप लास्ट मोमेंट पे इंप्रूव कर दोगे, तो थोड़ा बहुत भगवान भरोसे चलते ही हैं। और जो अंग्रेजी बैकग्राउंड वाले हैं वो तो थोड़ा बहुत इंग्लिश में कर भी लेंगे। तो टीचिंग एप्टीट्यूड और रीजनिंग आपका लास्ट मोमेंट पर फोकस पॉइंट होना चाहिए। और हाँ, यहाँ पेपर में ना तुमको कोई रोलर कोस्टर राइड देखने के लिए नहीं मिलेगा, एकदम तुम पेपर जाओ आराम से पेपर में बैठोगे, ढाई घंटे मिलेगा, टाइम भी बहुत बचता है भाई। आईपी के पेपर में तुम देखो कि लास्ट आधे घंटे में बच्चे आराम से खाली बैठे रहेंगे, ढाई घंटे मिलेंगे, 120 क्वेश्चन है, आराम से क्वेश्चन बुकलेट पढ़ना, कुछ हड़बड़ाना नहीं। और प्लीज ये वाला बेवकूफी मत करना कि पहले सारा सॉल्व कर ले फिर बबल करेंगे, नहीं भाई, एक सेक्शन सॉल्व किए उसको जाके पहले पूरा बबल कर लो। और बबल करते समय भी ध्यान रखना, बबल करते समय क्या ध्यान रखना, जैसे मान लो question number one two three four five six seven ऐसे दिया हुआ है, ठीक है, ऑप्शन ऊपर ए बी सी डी। अब यहाँ ना बहुत सारे गोले बने रहेंगे कि जो तुमको लग रहा है सही है वो वाला गोला तुमको डार्क करना है, ठीक है, तो वो वाला सर्कल तुमको डार्क करना है। अब बच्चा जानते हो कई बार क्या करता है, वो क्या करेगा, पच्चीसों क्वेश्चन पहले सॉल्व कर लेगा, फिर ऐसे देखेगा वन का ए, टू का बी, थ्री का ए, फोर का ए, गोला मार दिया यहाँ पर, बी वाले में गोला कर दिया। इस तरह का मिस्टेक होता हुआ देखने के लिए मिलेगा। तो हुआ क्या, करना क्या चाहिए, लेट से तुमको तुम्हारे पास मान लो 25 क्वेश्चन तुम सॉल्व कर लिए, तो तुम पहले ही ध्यान दो कि अच्छा चौथा क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन, पहले ही ना बीच में पहले ही जाके बबल कराया करो कि फोर्थ का सी है ये, सिक्स का डी है ये, ताकि तुम सीक्वेंस में बढ़ रहे हो, एबीसीडी मार्क कर रहे हो, तो गलती से तुम्हारा सीक्वेंस गलत ना हो। बहुत से लोग इस तरह का भी मिस्टेक कर देते हैं जो बहुत चाइल्डिश आपको दिख रहा है, लेकिन अगर तुम्हारे दिमाग में ये बात नहीं रहेगा तो तुम मिस्टेक कर दोगे। और एक क्वेश्चन भी काउंट करता है, तो ये चीज आपको नहीं करना है, उससे आप बचेंगे। फिर हम आ जाते हैं रिस्क मैनेजमेंट पर। अच्छा ध्यान दीजिएगा, जो भी बच्चों को मैं कह रहा था मॉक टेस्ट वगैरह लेने के लिए, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर Delhi Bytes की वेबसाइट पर मॉक टेस्ट बहुत महँगा है, तो आप सब चाहें तो मात्र सिक्स ट्रिपल नाइन रुपीज में ही, वो जो टू ट्रिपल नाइन में मिलता है ना मॉक टेस्ट Delhi Bytes पर, ठीक है, इसकी जगह आप चाहो तो मात्र सिक्स ट्रिपल नाइन में ही सिक्स डबल नाइन का पेमेंट करके आप, आ, आप ले सकते हो। Delhi Bytes की व्हाट्सएप हैंडलर एक घंटे में आपको ऐड कर देंगी, आप, आपको आठ मॉक टेस्ट मिल जाएगा और पाँच टीचिंग एप्टीट्यूड का वर्कशीट मिल जाएगा। ये आपको Delhi Bytes के वेबसाइट पर दिया जाएगा, आप इसको ऑनलाइन मोड में प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। अभी मत कहना कि सर पेपर तो ऑफलाइन हो रहा है, आप ऑनलाइन मोड में क्यों दे रहे हो? अरे भाई आईपी का कोई क्लियर नहीं रहता, ऑनलाइन में कराएँगे ऑफलाइन में कराएँगे। लास्ट लास्ट ईयर ऑनलाइन था, फिर ऑफलाइन था, तो हम लोग ऑनलाइन मोड में रखते हैं। बहुत पहले तो ऑफलाइन में ही देते थे, इनफैक्ट ऑफलाइन में देना तो हमारे लिए भी यूज होता है, ठीक है। कोई बच्चा पेमेंट किया उसको सेंड कर दिया गया, तो ये वेबसाइट पर व्हाट्सएप हैंडलर ऐड करेंगी तो आप आठ मॉक टेस्ट, पांच टीचिंग एप्टीट्यूड का वर्कशीट लास्ट मोमेंट पर ले सकते हो। मात्र सिक्स डबल नाइन का आपको पेमेंट करना है। इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप करना है। ध्यान दो, IP B.Ed. six triple nine ये कोड लिख करके इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप करना है। सिक्स डबल नाइन के पेमेंट के बाद within an hour WhatsApp handler आपको ऐड कर देंगी Delhi Bytes की वेबसाइट पर मॉक टेस्ट के लिए। तो बिना पैनिक वैनिक के परेशान नहीं होना है। सिक्स डबल नाइन का पेमेंट बहुत कम है, आप उसको कर सकते हो। खैर हाँ, आ जाते हैं रिस्क मैनेजमेंट पर। देखो यार, आईपी के पेपर में ना जो निगेटिव मार्किंग है वो वन फोर्थ है, ठीक है। तो सर क्या रिस्क लें या ना लें? देखो सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है, एक क्वेश्चन उठता है कि कितना अटेम्प्ट करें। देखो मेरा सिंपल सा वापस से वही बात कहना है कि कोई बच्चा पूछता सर कितना अटेम्प्ट करें, मैं ये तुमसे ये कह रहा हूं कि मैंने तुमसे कहा कि तुम सौ में साठ अटेम्प्ट करो, साठ पर सिलेक्शन हो जाएगा। मान लो मैंने बोला, तुमको पेपर में कितना क्वेश्चन आता था, तुम पेपर देने गए, तुमको लगा अबे तुमको तो अस्सी आ रहा है, तो क्या तुम मेरे कहने से साठ करोगे? कम करने वाले हो तुम मेरे वजह कहने से सिर्फ नहीं करोगे। वहां तुम्हारा कॉमन सेंस काम कर रहा है। जब तुमको लाभ मिल रहा है तो तुम्हारा कॉमन सेंस काम कर रहा है कि नहीं हम ही तो रम खाएं। तो जब नुकसान हो रहा है या नहीं आ रहा है तो उसका ब्लेम दूसरे पर मत डालिए कि आपने इतना कहा था उतना कहा था, जैसे बच्चे ऑफन कमेंट बॉक्स वगैरह में करते हैं। तो लेट से कि तुमको पेपर में पचास क्वेश्चन ही आता है, अब मैंने बोला यार कट ऑफ के लिए 75 क्वेश्चन तो सही होना ही चाहिए कि फर्स्ट कट ऑफ में एससीईआरटी में आपका सिलेक्शन हो जाए तो 75 तो सही होना ही चाहिए। तो जब तुमको ज्यादा आता था तुम्हारा कॉमन सेंस काम कर रहा है कि हम कम क्यों अटेम्प्ट करें, तो जब तुमको कम आता है तो ये बताओ तुम ज्यादा कैसे करने वाले हो, कैसे तुम जो है 25 क्वेश्चन एक्स्ट्रा करने वाले हो। और जब तुम एक्स्ट्रा मार्क करोगे तो क्या वो जो निगेटिव मार्किंग है वो उसका इंपैक्ट तुमको नहीं दिखेगा? निगेटिव मार्किंग का डायरेक्ट इंपैक्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। तो दो तीन बातें जो ध्यान रखना है। आ, देखो एग्जाम में ये मत सोचो कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट करें, ये सही अटेम्प्ट करें ना करें, तुमको क्वेश्चन देखते ही ना ये बात जरूर पता चल जाएगा कि यार ये क्वेश्चन मेरे को नहीं आता है, इस क्वेश्चन का क्वेश्चन का नाम, ऑप्शन, क्वेश्चन में जो कुछ भी पूछा है मैंने कभी सुना ही नहीं है। जब इस तरह का क्वेश्चन हो जिसमें तुम एकदम कंप्लीट ब्लैंक हो एकदम, एकदम कंप्लीट ब्लैंक हो, ना तो कभी क्वेश्चन का ऑप्शन सुना है, ना तो कभी क्वेश्चन सुना है, उस क्वेश्चन को नहीं अटेम्प्ट करना होता है। वो अंधेरे में तीर चलाने जैसा है, वो बिल्कुल मत करिएगा, नहीं करना है, नहीं करना है। तो कौन सा अटेम्प्ट करने से ज्यादा ये ध्यान रखना है कि कौन सा छोड़ देना है। तो जो क्वेश्चन तुमको देखते ही लग रहा है कि जिसका ऑप्शन और नेम तुम कभी नहीं सुने हो, उसको छोड़ दो। अब क्या अटेम्प्ट करना है, जब भी तुम्हारे पास 50-50 किसी भी क्वेश्चन में हो तो तुमको रिस्क लेना है। ये नहीं कि सर 68 अटेम्प्ट किए 10 गलत हो गया है, यार फर्क नहीं पड़ रहा है ना फिर, क्योंकि आईपी के B.Ed में होता क्या है, जो टॉप के 2 3 4 कॉलेज हैं अगर उनको छोड़ दिया जाए तो बाकी के सभी कॉलेजेस आपको लोकेशन के हिसाब से ही लेना चाहिए, कौन सा आपके लोकेशन पर बेस्ट पड़ रहा है। लेट से कि तुमको एस मिल रहा है सबसे बेस्ट है, एमएसआईटी मिल रहा है सबसे बेस्ट है, लीलावती मिल रहा है वो भी ठीक है, तो इस तरह के कॉलेजेस आपको मिल रहे हैं तो ठीक है। अदरवाइज तो बात के सभी कॉलेजेस में मोर और लेस लोकेशन के हिसाब से लो, तो तुम 60 पा रहे हो कि पैंसठ पा रहे हो उससे बहुत फर्क नहीं पड़ेगा, 70 पा रहे हो कि नहीं पा रहे हो उससे फर्क पड़ेगा। तो आपकी पूरी कोशिश ये होनी चाहिए कि हम मैक्स टू मैक्स अटेम्प्ट करके अधिक से अधिक उसमें मार्क्स स्कोर कर सकें। तो यहाँ पर आपको बस यही बात समझना है कि जब आप पेपर अटेम्प्ट कर रहे हो तो लेट से कि, आ, आ, कि आप ये चीज देखिए कि आप कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो। जैसे मान लो कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की बात मैंने कहा, लेट से मान लो मैंने कहा 70 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, तो अब तुम देखो कि अगर तुम्हारे पास किसी क्वेश्चन में तुम 50-50 हो किसी ऑप्शन पर लेकर, तो क्या उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना चाहिए? हाँ, उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना चाहिए। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि निगेटिव मार्किंग 1/4 है। क्या किसी क्वेश्चन को 30% श्योर हो, 40% श्योर हो तो क्या मार्क करना चाहिए? हाँ, आप उस पर कॉल लीजिए। अगर उस क्वेश्चन का तुमने ऑप्शन भी कभी सुन रखा है तो उस पर कॉल लीजिए। क्वेश्चन का इंग्लिश हिंदी दोनों देखने के लिए मिलेगा आपको B.Ed के पेपर में। वैसे तो आईपी का पेपर सब इंग्लिश में ही आता है, तो इंग्लिश हिंदी दोनों में देखने के लिए मिलेगा। तो इंग्लिश और हिंदी में दोनों में तुम ऑप्शन पढ़ लेना कि क्या दिया हुआ है। इंग्लिश में भी क्वेश्चन पढ़ लेना, इंग्लिश हिंदी में दोनों में ऑप्शन पढ़ लेना क्या दिया हुआ है, उस हिसाब से उसको अटेम्प्ट करना। और हाँ, एकदम ऐसा नहीं कि सेफ साइड लेना है, सेफ बेट नहीं खेलना है यार, थोड़ा रिस्की बेट खेलना पड़ेगा उसमें आपको। 50-50 है, 60-40 है, उसको आप अटेम्प्ट करिए, क्योंकि निगेटिव मार्किंग 1/4 है। चार क्वेश्चन पर तुक्का मारोगे उसमें से एक भी सही हो जाएगा तुम्हारा, तो निगेटिव मार्किंग को बहुत ज्यादा इंपैक्ट नहीं करेगा। और हाँ, जिन क्वेश्चंस में एकदम श्योर हो कुछ नहीं आता है उसको लिटरली ब्लैंक एकदम छोड़ देना, मत मारना तुक्का उक्का एकदम। और जनरल अवेयरनेस में कोई ऐसा क्वेश्चन है जो तुमको लगे कि ये टॉपिक मैंने बहुत कॉमनली सुन रखा है, जिसका तुमको थोड़ा आइडिया है, तो उस पर जरूर से रिस्क लेना। बाकी आप मात्र रुपीज सिक्स ट्रिपल नाइन के पेमेंट में Delhi Bytes के वेबसाइट पर मॉक टेस्ट ऑनलाइन मोड में प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपको IP B.Ed six double nine ये कोड लिखना है। मेरी व्हाट्सएप हैंडलर पेमेंट का लिंक सेंड करेंगे, सिक्स डबल नाइन का आपको पेमेंट करना है और उसके बाद विद इन एन आवर, एक घंटे में Delhi Bytes की वेबसाइट पर वो आपको एक्सेस देंगी। आप चाहो तो Delhi Bytes की वेबसाइट पर खुद भी जाकर परचेस कर सकते हो, लेकिन जब बच्चा ऑनलाइन परचेस करता है तो पेमेंट फेल्योर वगैरह का डर रहता है, तो मेरी व्हाट्सएप हैंडलर आपको बैकएंड से ऐड कर देंगी, तो नॉट टू वरी, इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप करना है।
ठीक है, इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करोगे, ये कोड लिख करके इस नंबर पर व्हाट्सएप कर देना, सिक्स डबल नाइन के पेमेंट में वो ऐड कर देंगी। थोड़ा मॉक वॉक प्रैक्टिस करके आप अपना लेवल वगैरह सारा कुछ गेज कर सकते हो। ये Delhi Bytes की वेबसाइट है जहां पर आपको मॉक टेस्ट का एक्सेस जो है अभी थोड़ी देर में यहीं पर आपको व्हाट्सएप हैंडलर जो है लाके वेबसाइट पर एक्सेस दे देंगी और वो आपको बता देंगी, तो आप खुद भी जाकर जो है परचेज कर सकते हो। ये जो I P B twenty twenty four वाला दिख रहा है, आप इस पर सेल्फ भी जाकर परचेज कर सकते हो। लेकिन स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन रहेगा कि व्हाट्सएप हैंडलर को पेमेंट वगैरह करें और उसके बाद ही करिए, क्योंकि ट्वेंटी फोर आवर में, I mean sorry within an hour वो ऐड कर देंगी, तो किसी बच्चे को कोई दिक्कत परेशानी रहता है तो व्हाट्सएप पर एड्रेस हो जाएगा। तो चलिए ठीक है, तो इन बातों का IP B.Ed के एग्जाम में ध्यान रखिएगा। बहुत सारी शुभकामनाएं जितने भी लोग इस वीडियो लेक्चर को देख रहे हैं, इस वीडियो मैसेज को देख रहे हैं, आ, मैं ऊपर वाले से प्रार्थना करूंगा कि आप सबका मिनिमम मिनिमम 75 से 80 सही हो। अगर आप फर्स्ट कट ऑफ में 75 क्वेश्चन से ऊपर आप सही कर रखे हो तो फर्स्ट कट ऑफ में आपका श्योर शॉट सिलेक्शन के चांसेस रहते हैं और एस सी ई आर टी मिलने की हाई प्रोबेबिलिटी रहती है। तो आप सभी लोगों को बहुत सारी शुभकामनाएं। अच्छा करिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Teacher Education Resource वाला Telegram ग्रुप दे रखा है, do join it. IP B.Ed के सभी कट ऑफ वट ऑफ से रिलेटेड डिटेल और अपडेट आपको वहीं पर देखने के लिए मिलेंगे। God bless you, best wishes.